अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम बनाने जा रहे हैं लस्सी की रेसिपी। तो चूँकि गर्मी स्टार्ट हो चुकी है और गर्मा के मौसम में ठंडे ठंडे दही से लस्सी बनाकर पीना सबको बहुत पसंद आता है तो आज हम बनाना सीखेंगे पंजाबी स्टाइल लस्सी की रेसिपी। गरम गरम मौसम में ठंडी ठंडी लस्सी बनाकर पीने से बहुत रिफ्रेशिंग महसूस होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ठंडी ठंडी लस्सी बनाने के लिए हम फ्रिज में रखा हुआ ठंडा दही का यूज़ करेंगे, जो कि पाँच से छः स्पून है। अब हम क्या करेंगे कि एक ब्लेंडिंग जार ले लेंगे और इसमें सबसे पहले आइस क्यूब्स ऐड करेंगे। आइस क्यूब्स ऐड करने के बाद अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। चूँकि मैं दो ग्लास लस्सी बना रही हूँ, इस हिसाब से मैं छः चम्मच दही यूज़ करूँगी। छः स्पून दही डालने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे। ये मलाई वाला दूध है। आप सादा दूध भी यूज़ कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। आधा कप दूध डालें इसमें। अब हम क्या करेंगे कि इसमें चीनी ऐड करेंगे। मैंने थ्री स्पून फुल चीनी ऐड की है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें नींबू डालेंगे। मैंने एक नींबू का यूज़ किया है। फ्रेश नींबू का रस ऐड करें इसमें। एक ग्लास के लिए हमें आधा नींबू का जूस लगेगा। इस हिसाब से मैंने एक नींबू का यूज़ किया है। अब हम इसको एक बार अच्छी तरह से मिला लेंगे। इस पॉइंट पर अगर आप चाहें तो केसर ऐड कर सकते हैं, केसर ऑप्शनल है। अब हम क्या करेंगे कि इसको ब्लेंड कर लेंगे अच्छी तरह से दो मिनट के लिए। देखिए अब हमारी यम्मी सी लस्सी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसको सर्व करेंगे। अब हम इसमें ऊपर से थोड़े से आइस क्यूब्स डालेंगे। देखिए अब हमारी मज़ेदार सी यम्मी यम्मी लस्सी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इस तरह से एक बार ज़रूर लस्सी बनाकर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अल्लाह हाफिज़ एंड thanks for watching.